Good morning dear students, कैसे हैं आप सब लोग? My self Dr. Bakul Dev और आप देख रहे हैं अपना favourite favourite lets crack neet ug, your one stop solution for NEET. ये हमारा PYQ का सेगमेंट है जिसके अंदर की कुछ चीज़ें हमारी बच गई थी, तो आज इन बचे हुए सेगमेंट्स को हम लोग पूरा करेंगे और इन बचे हुए सेगमेंट्स को हम कंप्लीट करेंगे। तो आप सब लोग जल्दी जल्दी आ जाइए, उसके बाद हम लोग ये पोर्शन स्टार्ट करते हैं। अ, हमने ह्यूमन फिजियोलॉजी के सारे PYQs कर लिए थे। ह्यूमन फिजियोलॉजी के PYQs के अलावा हमने क्लास ट्वेल्थ के, अ, human reproduction, reproduction in organism, अ, आपका, अ, sexual reproduction in flowering plant, principle of inheritance and variation, uh, molecular basis of inheritance और एवोल्यूशन, इनके सारे के सारे क्वेश्चंस हम कर चुके हैं। तो आप आइए जल्दी जल्दी सारे के सारे बच्चे आ जाइए, लेट अस स्टार्ट। तो ये आपका, अ, आज चूंकि लास्ट डे है प्रिपरेशन का, इसमें PYQs कुछ हम करेंगे। कल आपका NEET का एग्जाम है, तो बहुत अच्छे से कॉन्फिडेंट होकर के एग्जाम दीजिएगा, बिल्कुल कूल एंड काम। आज दोपहर तक जितना हम पढ़ सकते हैं करते हैं, उसके बाद थोड़ा रेस्ट कीजिएगा, अ, थोड़ा सा रिलैक्स कीजिएगा, बिल्कुल एंग्जाइटी लेने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अ, we have been doing some really hard work for the last forty, uh, fifty days, तो वो डेफिनेटली उसका रिजल्ट आएगा, वो रिजल्ट में ट्रांसलेट होगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। तो मैं कुछ ज़रूरी बातें आप लोगों को बताए देता हूँ। अगर आप लोगों को अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना है तो इसकी कॉस्टिंग है three thousand two hundred and eight rupees per month. इसमें अगर आप ये कोड इस्तेमाल करेंगे बी देव तो आपको टेन परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगा और साथ ही साथ आप मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप में भी ऐड हो जाएंगे। अगर आपको किसी तरीके के फाइनेंशियल असिस्टेंस की ज़रूरत है तो you can call on eight one double zero eight double six triple six. Iconic के सब्सक्रिप्शन की तरफ अगर आप जाते हैं तो ये, अ, थोड़ा सा हायर साइड पर है, that is five thousand four hundred and seventeen rupees per month. लेकिन इसमें अगर आप इस कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगा, आप मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप में भी ऐड हो जाएंगे और साथ ही साथ, अ, एडेड एडवांटेजेस जो हैं आपको आइकनिक के वो भी मिलेंगे, जैसे कि आप लाइव डाउट सेशंस में जा सकते हैं, लाइव मेंटरिंग सेशंस अपने लिए अरेंज कर सकते हैं, आपको प्रिंटेड स्टडी मटेरियल सारा का सारा branded study material by post आपके घर पे भेजा जाएगा। दो बैचेज अभी स्टार्ट हुए हैं, राइज और एक के बैच। ये आपका एट सितंबर से स्टार्ट हुआ है ट्वेंटी टू के ड्रॉपर्स या ट्वेल्थ के लिए, और एक के बैच स्टार्ट हुआ है ट्वेंटी थ्री के एजुकेटर्स के लिए।
और ये सबसे बड़ा वीकली स्कॉलरशिप टेस्ट है, संडे टू संडे ऑर्गेनाइज होने वाला। तो आप तो सारे बच्चे रिपीटर हैं, कल तो शायद नहीं दे पाएंगे आप, आपका NEET का एग्जाम है, लेकिन बाकी जो बच्चे जो 22, 23 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, they should appear in this test, जिसमें 4 करोड़ का प्राइज पूल है। आपको यही कोड इस्तेमाल करना है, that is B देव। और किसी भी तरह का कोर्स सब्सक्राइब करें, do remember to use this particular code B Dev. और मैं Dr. Bakul Dev, मैं जयपुर से हूँ। जो बच्चे, अ, मुझसे परिचित नहीं हैं उनके लिए बताया देता हूँ। अ, I have been mentoring, uh, pre-medical aspirants for last 16 years. पिछले 16 सालों से मैं उनको पढ़ा रहा हूँ और हज़ारों बच्चे मेरे पढ़ाए हुए, uh, रेप्यूटेड मेडिकल कॉलेजेस में सेलेक्ट हुए हैं। और, uh, 6 बार ऐसा भी हुआ है कि ए I R first वो लेकर के आए। मैं चाहूँगा कल आप भी बहुत अच्छा परफॉर्म करें और बहुत अच्छी रैंक के साथ में सेलेक्ट हों। चलिए जी, चलिए आ जाइए, जल्दी से आ जाइए। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेगमेंट। और आज के सेगमेंट में सबसे पहले जो चैप्टर हमारे सामने आ रहा है that is human health and diseases. चलिए जी स्टार्ट करते हैं, देखना शुरू कीजिए जल्दी जल्दी, और फिर उसके बाद हम लोग रिस्पॉन्ड करते हैं, आंसर देते हैं आपका। Let us start. चलिए question number 1, infection of Ascaris usually occurs by. Ascaris आप जानते हैं जीआईटी, एस्केरियासिस जीआईटी का डिसऑर्डर है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट का, और इसमें इंटेस्टाइन आपका पूरी तरीके से, अ, ऑब्लिटरेट हो जाता है, एस्केरिस का पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाता है, इंटेस्टाइन के ऑब्लिटरेशन की वजह से डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंसेस कॉज होते हैं। तो आंसर क्या आएगा? <clears throat> आंसर क्या आएगा? Drinking water contaminated with the eggs of Ascaris. Third will be the correct option. चलिए आगे चलिए। At which stage of HIV infection does one usually show symptoms of AIDS? AIDS के सिम्टम कब दिखाई देना स्टार्ट होते हैं? देखिए एड्स के सिम्टम कब आएंगे? जब एचआईवी बॉडी में एंटर करेगा। एचआईवी बॉडी में एंटर करने के बाद दो तरह के सेल्स पर अटैक करता है, एक तो मैक्रोफेजेस और दूसरा टी हेल्पर सेल। मैक्रोफेजेस पर अटैक करने से उसका ट्रांसमिशन होगा एक से दूसरे इंडिविजुअल की बॉडी में, लेकिन टी हेल्पर सेल आप अच्छी तरह से जानते हैं, it is categorically responsible for, uh, initiation of cell mediated as well as humoral immunity. तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें? Third, when it damages large number of. Which of the following virus is not transferred through semen of infected male? Ebola virus, hepatitis B virus, human immunodeficiency, ये सब एसटीडीज हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस की कैटेगरी में आती हैं। चिकनगुनिया वायरस जो है आपका, इसका ट्रांसमिशन होता है एग्जैक्टली किसी मॉस्किटो के बाइट से, है ना। जैसे डेंगू होता है एडीज के बाइट से, वैसे ही चिकनगुनिया भी मॉस्किटो के बाइट से किसी इंडिविजुअल की बॉडी में एंटर करता है। तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें? फोर्थ। चलिए, HIV that causes AIDS first start destroying. सबसे पहले एचआईवी किसको डिस्ट्रक्ट करना स्टार्ट करता है? First and foremost it destruct Helper T lymphocytes. ये बेसिकली दो ही तरह के सेल पर, देखिए इसको याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, हो सकता है कल भी पूछा जाए। एचआईवी दो ही तरह के सेल्स पर अटैक करता है, one is macrophage and another is T helper cells. बस इसके बाद आगे चलिए, which of the following is not sexually transmitted disease? इनमें से कौन सा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज नहीं है? The answer would be encephalitis. Encephalitis आपका मैनेंजेस का डिजीज है, ब्रेन मैनेंजेस जो होती हैं उनमें स्वेलिंग आ जाती है। आगे चलिए, which of the following endoparasite of human does not does show viviparity? Viviparity किसमें होती है? ये इंपॉर्टेंट सवाल है एक, और थोड़ा सा ncert की पेरीफेरी से बाहर भी है, लेकिन 2015 में पूछा गया है तो आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। The answer is Trichinella spiralis. आगे मूव कीजिए, the active form of Entamoeba histolytica feeds on. Entamoeba histolytica का एक्टिव फॉर्म किस पर फीड करता है? सब म्यूकोजा में होता है, कॉलन की सब म्यूकोजा में मिलता है एंटामीबा हिस्टोलिटिका, आप सारे बच्चे जानते हैं अच्छे तरीके से। तो RBCs, mucosa and submucosa of the colon, second would be the correct option. आगे चलिए, which of the following statement is not true for cancer cell in relation to mutation? Cancer cell के लिए इनकरेक्ट क्या है? म्यूटेशन डिस्ट्रॉय टीलोमरेज इनहिबिटर, ये तो ठीक है। Mutation inactive the cell control, mutation inhibit production of telomerase, ये गलत हो गया। Third, third is the incorrect as far as cancerous cells are concerned. चलिए आगे चलिए, आगे मूव कीजिए। Which of the following is correct regarding AIDS causative agent HIV? HIV के लिए करेक्ट कौन सा है? HIV is enveloped virus that contain <clears throat> two identical molecules of single stranded RNA and two molecules of reverse transcriptase. बिल्कुल ठीक है, इसी वजह से इसको डिप्लॉयड वायरस भी कह दिया जाता है कई बार। It is also known as diploid virus. Which of the following set of disease is caused by bacteria? इनमें से कौन सा डिजीज बैक्टीरिया की वजह से कॉज होता है? तो टाइफॉइड और स्मॉल पॉक्स आपका स्मॉल पॉक्स वायरल है, टिटनस एंड मम्प्स, मम्प्स आपका वायरल है, हर्पीज एंड इन्फ्लुएंजा दोनों वायरल हैं, cholera and tetanus is the correct answer, fourth will be the correct option. आगे मूव कीजिए। In which disease does mosquito transmitted pathogen cause chronic inflammation of lymphatic vessel? तो लिम्फेटिक वेसल यानी कि आपके लिम्फेटिक वेसल में कौन प्रोलिफरेट करता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? वुचरेरिया बेनक्रॉफ्टी, जिसकी वजह से फाइलेरियसिस या फिर हम कहें एलिफेंटियासिस नाम का डिजीज होता है, आपके लोअर लिम्स में स्वेलिंग आ जाती है।
Identified the correct pair of, uh, correct pair representing the causative agent of typhoid and the confirmatory test. Typhoid का कंफर्मेटरी टेस्ट तो सबने पढ़ रखा है, आपने नहीं पढ़ रखा है तो आप याद कर लीजिए, विडाल टेस्ट होता है और Salmonella typhi is responsible. Second is the correct option. हाँ बेटा, पेपर लगभग इसी लेवल का आएगा। आप तो ये मान करके चलें कि आपको सारे क्वेश्चन आते होंगे, कोई दो चार क्वेश्चन है तो उसमें असेस करना पड़ेगा। कॉन्फिडेंस लेवल हाई रखो। हम पिछले 45-50 दिनों से इतनी मेहनत कर रहे हैं, 50 days almost it has been, तो जो चीजें हमने पढ़ी हैं उनसे बाहर कुछ आ सकता है क्या भाई? कुछ नहीं आ सकता उससे बाहर, हमने सब कवर कर लिया है। We have actually left no stone unturned, हमने सब पढ़ लिया है और 10,000 एमसीक्यू सॉल्व कर लिए बेटा। हमने क्या आएगा उससे बाहर? कुछ नहीं आएगा। कॉन्फिडेंट रहो, एकदम मस्त रहो। जो पेपर तुम्हारे सामने आएगा उसको तुम बच्चों की तरह आराम से सॉल्व कर दोगे। Be confident. Fourth, column 1 और कॉलम 2 को मैच करते हैं। कॉलम 1 और कॉलम 2 को मैच करते हैं। चलिए जल्दी से। तो टाइफॉइड के लिए आपका साल्मोनेला हो गया, इसके आगे 3 लिख दीजिए। निमोनिया के लिए आपका, निमोनिया के लिए आपका हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी हो गया, फोर्थ लिख दीजिए। तो फोर्थ आंसर आ गया, मैच हो गया। चलिए आगे चलिए, जल्दी से मूव करते हैं आगे, जल्दी से मूव कीजिए आगे। The infectious stage of Plasmodium that enters the human body is, Plasmodium का कौन सा स्टेज ह्यूमन बॉडी में एंटर करता है? The answer would be sporozoite. और एनोफिलीज की बॉडी में कौन एंटर करता है? आपका गैमीटोसाइट। यहां पर यह भी साथ ही साथ याद कर लें। The cell mediated immunity inside human body is carried out by, हमेशा याद रखिए humoral immunity is carried out by B lymphocyte and cell mediated immunity is carried out by T lymphocyte. Third is the correct answer. Match each disease with its correct type of vaccine. Vaccine के साथ में डिजीज को हमें मैच करना है, चलिए जल्दी से कर देते हैं। ट्यूबरकुलोसिस, तो ट्यूबरकुलोसिस में आपका हार्मलेस बैक्टीरिया होता है। हुपिंग कफ, हुपिंग कफ के केस में किल्ड बैक्टीरिया होता है। डिप्थीरिया के केस में आपका टॉक्सिन होता है और पोलियो के केस में हार्मलेस वायरस होता है। चलिए आंसर क्या आ गया इसका? Fourth. Fourth will be the correct answer. चलिए आगे चलिए जल्दी से। Which of the following immunoglobulin does constitute the largest percentage in human milk? देखिए मिल्क जहां आ गया इसका मतलब सीक्रीशन आ गया। हमेशा याद रखिए बॉडी के किसी भी सीक्रीशन में आपसे कभी भी कोई एंटीबॉडी अगर पूछी जाती है, you have to respond with immunoglobulin type A, क्योंकि आईजीए को हम सीक्रीटरी एंटीबॉडी भी कहते हैं। वो चाहे सलाइवा में पूछ लें, चाहे गैस्ट्रिक जूस में पूछ लें, किसी में भी पूछ लें, doesn't matter.
If you suspect major deficiency of antibodies in a person, to which of the following would you look for confirmatory evidence? आपको किसी से, आपको किसी की बॉडी में ये पता है कि इसमें एंटीबॉडी का कॉन्सेंट्रेशन कम हो गया है। आप जानते हैं एंटीबॉडी को और क्या कहते हैं? इम्यूनोग्लोबुलिन। और इम्यूनोग्लोबुलिन को आईजी भी कहते हैं। और ये बेसिकली ग्लोब्यूलिन के जो तीन फ्रैक्शन होते हैं, अल्फा, बीटा और गामा, उनमें से गामा ग्लोब्यूलिन है ये। तो आपको ग्लोब्यूलिन का कंसंट्रेशन देखना पड़ेगा ये चेक करने के लिए कि एंटीबॉडी का कंसंट्रेशन क्या है। ग्राफ्टेड किडनी में भी rejected in a patient due to cell mediated immune response. Graft rejection cell mediated की वजह से होता है, इसको न जाने कितनी बार हम लोग पढ़ चुके हैं। In higher vertebrates the immune system can distinguish self cell and non self. This property is lost due to genetic abnormality and it attacks self cell, then it leads to autoimmune disease. कभी भी अगर सेल्फ और नॉन सेल्फ के बीच में डिस्क्रिमिनेशन की एबिलिटी खत्म हो गई, that ultimately will lead to autoimmune disease, जिसमें इम्यून सिस्टम बॉडी के ही किसी ऑर्गन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज बनाने लगता है। Antivenom injection contain preformed antibodies with polio drops which are administered in the body contain. देखो पोलियो वैक्सीन के अंदर क्या होता है? एटेन्यूएटेड पैथोजन। थर्ड, एटेन्यूएटेड का मतलब क्या होता है बेटा? एटेन्यूएटेड का मतलब पैथोजेनेसिटी इज सिग्निफिकेंटली रिड्यूस्ड। इनकी पैथोजेनेसिटी को या डिजीज कॉजिंग एबिलिटी को सिग्निफिकेंटली रिड्यूस कर दिया जाता है। Among the following edible fishes, which one is a marine fish having a rich source of omega 3 fatty acid? हाँ जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओमेगा 3 फैटी एसिड आपका मैकरल में मिलता है। Third will be the correct answer, third will be the correct answer, याद रखिए इसको। Homozygous pure line in cattle can be obtained by, homozygous obtain करने हैं तो सीधी सी बात है आपको इनब्रीडिंग करवानी पड़ेगी और कोई तरीका ही नहीं है। और इनब्रीडिंग का मतलब आप समझते हैं क्लोजली रिलेटेड इंडिविजुअल्स के बीच में मेटिंग करवाई जाए जो 4 से 6 जनरेशंस तक, अप टू 4 टू 6 जनरेशंस आपस में रिलेटेड हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका? Fourth. MALT, MALT is mucosa associated lymphoid tissue, mucosa associated lymphoid tissue. और ये लगभग लगभग कितना बनाता है आपका? 40%। कई बार सवाल इस पर पूछे जा चुके हैं। चलिए, Transplantation of tissue organ fails often due to non acceptance of patient body. ये फिर से रिपीट हुआ है, देखिए ये सवाल दूसरी बार रिपीट हुआ है या तीसरी बार रिपीट हुआ है, मेरे ख्याल से इसी NEET में ही तीसरी बार पूछा गया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स याद रखिए, ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए cell mediated immune response primarily responsible होता है। Which of the following is not an auto immune disease? कौन सा ऑटो इम्यून डिजीज नहीं है? अल्जाइमर डिजीज आपका ऑटो इम्यून डिजीज नहीं है, ये एक तरीके का नर्वस डिसऑर्डर है। विटिलिगो, रूमेटॉइड और ये सारे के सारे हैं। So first will be the correct answer. चलिए आगे मूव करते हैं। Which of the following immune response is responsible for rejection of kidney graft? अब देखिए चौथी बार आ गया, सेम क्वेश्चन चौथी बार रिपीट हो रहा है। Again the answer will be cell mediated immune response. तो भैया इसको तो याद ही कर लो, हो सकता है कल ये सवाल एज इट इज लिखा हुआ मिल जाए कि कौन सा ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है cell mediated immune response. Heroin कहां से बनेगा? हेरोइन क्या होता है? डाई एसिटाइल मॉर्फिन। हेरोइन का केमिकल फॉर्मूला याद रखिए, मतलब केमिकल नेम याद रखिए, दैट इज डाई एसिटाइल मॉर्फिन। और मॉर्फिन के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा इसकी पोटेंसी होती है, बहुत ज्यादा इफेक्टिवनेस होती है। So fourth will be the correct answer, diacetyl morphine. आगे आइए जल्दी से। सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। 19, दो साल पहले का सवाल है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पिक करना है। Inbreeding select harmful recessive gene that reduce fertility and productivity. नहीं, सेलेक्ट तो बिल्कुल नहीं करता ये। Inbreeding help in accumulation of superior gene and elimination of undesirable, ये ठीक बात है। इनब्रीडिंग इंक्रीजेज होमोजाइगोसिटी, सही बात है। Inbreeding essential to pure line. First is the incorrect statement, first is the incorrect statement. Phoolchand, ये सवाल कर लेते हैं, इन सवाल को करने से ही कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्फिडेंस गेन करने का एकमात्र तरीका यह है कि हम कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर लें और हमें पता चल जाए कि हाँ हमें ये आते हैं। इसके अलावा कॉन्फिडेंस गेन करने का तरीका और क्या है बताओ? Colostrum the yellowish fluid, colostrum में कौन सी एंटीबॉडी होती है? कोलेस्ट्रम फिर से आपका सीक्रीशन हो गया, और सीक्रीशन में हमेशा इम्यूनोग्लोबुलिन टाइप ए होती है, आप जानते हैं अच्छे से। By which method was new breed Hisardale of sheep formed by Bikaneri ewes and Merino rams? ये आपके किससे बनाए गए थे? क्रॉस ब्रीडिंग से डेवलप किए गए थे। ये आपके ncert का एज इट इज क्वेश्चन है। Identify the wrong statement with reference to immunity, ये पिछली साल का सवाल है बेटा। तो रॉन्ग रिस्पॉन्स क्या है? Active immunity is quick and gives full response.
ना, ये तो गलत है। Fetus receive some antibodies from mother, it is an example of passive, ये ठीक है। When expose to antigen antibodies are produced in host body, active immunity ठीक है। Uh, when ready-made, ready-made antibodies are directly given, it is called passive immunity, ठीक है। First, first is the incorrect statement. ये आपके सवाल हो गए हैं बेटा, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस के सवाल आपके कंप्लीट हो गए हैं। अब ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस के बाद अगले चैप्टर की तरफ मूव कर जाते हैं। अगला चैप्टर है हमारा एप्लीकेशंस ऑफ biology. तो चलिए एक एक करके इनको भी देखना शुरू करते हैं, जल्दी जल्दी सॉल्व करते हैं। Uh, which of the following BT crop is being grown in India by farmers? Bacillus thuringiensis BT वाला क्या क्रॉप ग्रो करते हैं? पुराना सवाल है, आसान है, कॉटन आप जानते हैं अच्छे से, you know very well that this is nothing but cotton. चलिए आगे मूव करते हैं। A good producer of citric acid, citric acid कहां से बनता है? क्लॉस्ट्रीडियम, सैक्रोमाइसीज, एस्परजिलस और Pseudomonas. The answer would be Aspergillus. Third will be the correct answer. बिल्कुल बेटा, कपास कहते हैं इसको। During sewage treatment biogases are produced which include, biogas के अंदर क्या-क्या होता है? बायोगैस में आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है, मीथेन होता है और हाइड्रोजन डाइसल्फाइड एच टू एस होता है। Third is the correct answer. आसान आसान सवाल है। What gases are produced in anaerobic sludge? Anaerobic sludge digesters में क्या-क्या होती है? वही methane, hydrogen, methane, hydrogen sulphide and carbon dioxide. Repeat हुआ है question, this question is repeated. आगे चलो जल्दी से। High value of BOD indicate that, BOD अगर ज्यादा है इसका सीधा सा मतलब है कि वाटर इज हाईली पॉल्यूटेड, उसमें ऑर्गेनिक कंटेंट की क्वांटिटी बहुत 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 ज्यादा है। So third will be the correct option. The guts of cow and buffalo possess, cow और बफेलो किस में आते हैं? आपके, अ, रिगर्गिटेटिंग एनिमल्स में आते हैं, जिनके अंदर जुगाली, जुगाली करने वाले जो एनिमल्स हैं वो हैं। तो इनके स्टमक में एक एडिशनल चैम्बर होता है, आप जानते हैं रूमन। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? Methanogens. Fourth will be the correct answer. आगे चलिए। The primitive prokaryotes responsible for the production of biogas from the dung of ruminant animal include the, फिर रिपीट हुआ है, देखिए सेम क्वेश्चन चौथी बार, तीसरी बार रिपीट हो रहा है, मिथेनोजन। मिथेनोजन तीसरी बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, इसको याद कर लेना। Which of the following is wrongly matched in the given table? चलिए जी देखते हैं। Okay, Monascus, statin lowering blood cholesterol, ये तो प्रॉपरली मैच्ड है। स्ट्रेप्टोकॉकस, स्ट्रेप्टोकाइनेज, क्लॉट रिमूवल बिल्कुल ठीक है। क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, लाइपेज नहीं, यहां से ब्यूटायरिक एसिड होता है, तो थर्ड इसके अंदर रॉन्गली मैच्ड हो गया। Third is the wrongly matched, third is the wrongly matched. Column one और कॉलम टू को सेलेक्ट करो। चलो, ओके, साइट्रिक एसिड एस्परजिलस तीन लिख दीजिए यहाँ। साइक्लोस्पोरिन, साइक्लोस्पोरिन आपका ट्राइकोडर्मा फर्स्ट लिख दीजिए। स्टैटिन आपका लिखता है मोनेस्कस फोर्थ लिख दीजिए, और ब्यूटायरिक एसिड आपका आ जाएगा इससे सेकंड से, तो सेकंड लिख दीजिए। First will be the correct option. चलिए जल्दी चलिए। Biochemical oxygen demand may not be a good index for pollution of the water bodies receiving effluents from petroleum industry. Second, petroleum industry से ये प्रॉपर इंडिकेटर नहीं होगा अगर एफ्लुएंट पेट्रोलियम इंडस्ट्री से आ रहा है तो। Which of the following sewage treatment remove suspended solid? Suspended solid को कौन रिमूव करता है? Primary treatment, primary treatment. फिर एफ्लुएंट आगे जाएगा, फिर सेकेंडरी ट्रीटमेंट का प्रोसेस स्टार्ट होगा। Which of the following is correctly matched for the product produced by them? Okay, correct matching, methanobacterium lactic acid गलत है, पेनिसिलियम नोटेटम एसिटिक एसिड गलत है, सैकेरोमाइसिस इथेनॉल ये बिल्कुल ठीक है, third is the correct answer. Acetobacter ये भी गलत हो गया, तो third is the correct answer. आगे चलिए। A new variety of rice was patented by a foreign company. Though such varieties have been present in India for a long time, this is related to basmati. इस पर तो बहुत सारा विवाद चला है, बहुत कंट्रोवर्सी हुई है, क्योंकि बासमती की बहुत सारी किस्में, बहुत सारी वैरायटीज हमारे यहाँ थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से प्रैक्टिस में है। आगे चलिए। Conversion of milk to curd improve its nutritional value by increasing the amount of, इसमें विटामिन बी ट्वेल्व का अमाउंट बढ़ जाता है। It is a very good question and important question, याद रखिए इसको सारे के सारे बच्चे। आगे चलिए। Which of the following can be used as a biocontrol agent in the treatment of plant disease? Biocontrol agent कौन है बेटा? Trichoderma. Third is the correct answer. ठीक है, आगे चलिए। Select the incorrect statement. Inbreeding select harmful recessive gene that reduce fertility and productivity. Question in fact ये यहां पर भी आ गया है, पिछले पेपर में भी रख दिया था, यहां पर भी रख दिया है, कोई बात नहीं है, सेम क्वेश्चन है। Select the correct group of bio control agent. अब बायो कंट्रोल एजेंट में ट्राइकोडर्मा का सवाल तो अभी पूछ ही लिया गया है, दो तीन सवाल पहले आ गया है, और फिर उसके बाद में बैक्यूलोवायरस और bacillus. Fourth will be the correct option.
ये भी एक तरीके से रिपीट ही हुआ है क्वेश्चन, ये मान के चलो। Which of the following is a commercial blood cholesterol lowering agent? Statin, अभी डिस्कस किया था हमने। देखो भैया ये स्टेटिन अच्छे से याद कर लो, साइक्लोस्पोरिन अच्छे से याद कर लो, ब्यूटायरिक एसिड कहां से मिलता है ये याद कर लो। ये बहुत बहुत रिपीट हुए हैं क्वेश्चंस, है ना। और ये क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो फिर बहुत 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 इसमें आ, मतलब बुरा लगने वाली बात है, क्योंकि ये ऐसे सवाल हैं जो टिप्स पर हैं सारे के सारे, इनमें से कुछ भी गलत करना बनता नहीं है। Match the following organism with the products they produce. ठीक है साहब, करते हैं मैच। लैक्टोबैसिलस क्या करता है आपका? लैक्टोबैसिलस कर्ड, चलो सेकंड आ गया। सैकरोमाइसिस सर्विसेज क्या करेगा? सैकरोमाइसिस क्या करेगा बच्चों? ये इसमें आएगा, ब्रेड में काम आएगा। एस्परजिलस नाइगर ये किस में काम आएगा आपका? साइट्रिक एसिड में काम आएगा। एसीटोबैक्टर किस में काम आएगा आपका? एसिड, ये लीजिए। Fourth will be the correct option, fourth will be the correct option. चलिए आगे चलिए। Which of the following put into anaerobic sludge digester for further sewage treatment? ये रिपीट हुआ है, activated sludge. Match the following column and select the correct option. ठीक है, क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम ये आप जानते हैं अच्छे से, इसमें आपका ब्यूटायरिक एसिड आ जाएगा। ए को दो से मैच कर दीजिए। और कई बार ऐसा होता है कि आपको सारा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती, अगर आप फर्स्ट मैचिंग से टोटली हंड्रेड परसेंट श्योर हैं और कॉन्फिडेंट हैं तो आपको एक ही मैचिंग मिलेगी इसमें, ए से टू, तो फोर्थ ऑप्शन। आगे चलिए, ये एप्लीकेशन ऑफ biology का सेगमेंट हो गया आपका। एप्लीकेशन ऑफ biology के सेगमेंट के बाद अब आते हैं बेटा हम बायोटेक्नोलॉजी, और बायोटेक्नोलॉजी भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए साहब आ जाइए जल्दी से। अरे कुछ आवाज सी सुनाई दी मेरे को, मुझे समझ में नहीं आया काहे की आवाज आ रही है, तो मैं सुनने लगा थोड़ा सा चुप होके कि काहे की आवाज आ रही आ रही है अभी भी, पता नहीं काहे की आ रही है, देखेंगे बाद में। The first human hormone produced by recombinant DNA technology, rDNA technology से पहला हार्मोन कौन सा प्रोड्यूस किया गया था? आप सारे बच्चे जानते हैं, insulin. An analysis of chromosomal DNA using the southern hybridization technique does not use. Southern hybridization technique में क्या यूज नहीं होता? पीसीआर का इस्तेमाल नहीं होता। पीसीआर एक्चुअली जीन एम्प्लीफिकेशन का टेक्निक है, it has nothing to do with southern hybridization. आगे चलिए, In vitro clonal propagation in plant is characterized by, in vitro, in vitro किया जा रहा है तो इसमें फर्स्ट आ जाएगा आपका PCR and RAPD. In vitro समझ गए ना, आउटसाइड।
Which vector can clone only a small fragment of DNA? Which vector can clone only a small fragment of DNA? The answer would be plasmid. Plasmid का साइज भी छोटा होता है, बिल्कुल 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 ठीक है, plasmid is the correct answer. आगे चलिए। Commonly used vectors for human genome sequencing are, human genome sequencing के लिए कॉमनली यूज्ड वेक्टर्स कौन से हैं? That is bacterial artificial chromosome and yeast artificial chromosome. Bacterial artificial chromosome and yeast artificial chromosome. This is important question, याद रखना बेटा इसको, इसकी संभावनाएं हैं कि कल प्रकट हो जाए ये तुम्हारे सामने। Which body of the government of India regulate GM research? आपको हमेशा याद रखना है GEAC, that is genetic engineering approval committee, जो कि सारी की सारी चीजें डिसाइड करती है कि एग्जैक्टली क्या-क्या चीजें किस डायरेक्शन में की जानी है, बायोटेक्नोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट कोई करना भी है या नहीं भी करना है। The DNA molecule to which the gene of interest is integrated for cloning is known as vector. आसान है, बच्चों जैसे सवाल हैं तो बिल्कुल छोटे-छोटे, जिसमें आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट इंट्रोड्यूस किया जाएगा वो क्या कहलाएगा? It will be known as vector. Okay, two polypeptides of human insulin are linked by, दो पॉलीपेप्टाइड आपके पास में चेन ए है और चेन बी है, इनके बीच में बॉन्ड कौन सा होता है? Disulphide bond. This is chain A, this is chain B. दो पॉलीपेप्टाइड चेन होती हैं, डाइसल्फाइड बॉन्ड से एसोसिएटेड होती हैं, ऐसे करके इंसुलिन बनता है। The Taq polymerase is obtained from, फिर से बहुत आसान, थर्मस एक्वेटिकस, आप अच्छी तरह से जानते हैं, कोई ज्यादा विचार करने की जरूरत ही नहीं है, स्ट्रेट सीधे क्वेश्चंस पूछे गए हैं देखिए, और ऐसे ही सवाल मिलेंगे कल, ये मान के चलना। Which of the following is a restriction endonuclease, इनमें से रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कौन सा है? देखो अब इससे आसान सवाल क्या मिलेगा, H I N D second fourth, सब कुछ आता है तुम लोगों को, ठीक है ना। क्या होता है कि हम थोड़ा सा एंजाइटी में और तनाव में हमारी शक्तियों को भूल जाते हैं, हमारी कैपेसिटीज को और हमारी कैपेबिलिटीज को भूल जाते हैं। तो फिर क्या है कि वो जैसे हनुमान जी को याद दिलाया गया था ना कि भाई तुमको उड़ना आता है तो तुम समुद्र लांघ जाओगे, तो फिर हनुमान जी को अपनी शक्तियां याद आई और फिर उन्होंने पूरा का पूरा समुद्र जो है वो पार करके सीधे लंका पहुंच गए। तो ऐसे ही तुमको तुम्हारी शक्तियां जो है वो याद आनी चाहिए कि हाँ वी आर कैपेबल, हमें ये आंसर्स आते हैं, हमने सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं, सब चीज़ों पर हमारा कमांड है। ये जब तक तुम इस चीज़ को इंटरनली फील नहीं करोगे तब तक पेपर देने में तुमको मज़ा नहीं आएगा। और ये फीलिंग अगर तुम्हारे अंदर आ गई तो तुम जितने सवाल सही करने वाले हो उससे दस सवाल ज़्यादा सही करके आओगे, ये मान के चलना। चलो, which of the following is not required for the techniques of DNA fingerprinting available as present? Requirement किसकी नहीं है? जिंक फिंगर एनालिसिस की कोई रिक्वायरमेंट हमें नहीं है। First is not needed.
What is the criterion of DNA fragments moving agarose during agarose gel में डीएनए जब मूव करते हैं, डीएनए फ्रेगमेंट मूव करते हैं, तो आपको पता है सबसे छोटा सबसे ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लेता है। क्यों? क्योंकि उसके सामने रेजिस्टेंस सबसे कम होता है। सबसे बड़ा फ्रेगमेंट सबसे पीछे रह जाता है, सबसे छोटा फ्रेगमेंट सबसे आगे चला जाता है। A gene whose expression helps to identify transformed cell is known as. बिल्कुल ठीक बात है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ऐसे जीन जिसकी वजह से हम रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल को सेपरेट कर पाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? सेलेक्टेबल मार्कर। चलिए, the process of separation of purification of expressed protein before marketing, ये भी कई बार पूछा गया है सवाल। इस प्रोसेस को डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग कहते हैं, सबको पता है। आप देखो सारे सवाल आते हैं तुमको। The DNA fragment separated on agarose gel can be visualized after staining with, किससे स्टेन करते हैं? याद है सबको, याद है एथिडियम ब्रोमाइड। एथिडियम ब्रोमाइड से स्टेन करने के बाद किसमें देखते हैं? अल्ट्रावायलेट रेज में। डीएनए कैसे दिखते हैं? ऑरेंज कलर के। एथिडियम ब्रोमाइड थर्ड, देखो सबको पता है, you know everything. The correct order of step in PCR, तो पीसीआर में सबसे पहले क्या करते हैं? डीएनए फ्रेगमेंट को तोड़ते हैं, डिनेचुरेशन, फिर उसके बाद प्राइमर जोड़ देते हैं, हाइब्रिडाइजेशन, फिर उनको बड़ा कर देते हैं, प्राइमर एक्सटेंशन, बात खत्म हो गई। Denaturation, annealing and primer extension, second is the correct answer. देखो ये भी आता है तुमको, मैं तो वैसे ही आंसर लगा रहा हूं, तुमको सब पता है, ठीक है ना, you know each and everything. In India the organisation responsible for assessing safety, ये वापस वही कहानी घूम फिर के वापस वहीं आ गए। अभी थोड़ी देर पहले बात की थी जीईएसी के बारे में, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी, ये देखो। Which of the following commonly used as a vector for introducing DNA fragment in human lymphocyte, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। एक्चुअली जीन थेरेपी के दौरान हमारे लिम्फोसाइट में कोई भी जीन अगर इंट्रोड्यूस करना होता है तो हम रेट्रोवायरसेस का इस्तेमाल करते हैं। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। कुछ बच्चों को इसका उत्तर पता भी नहीं होगा और कुछ बच्चों को ये याद भी नहीं होगा। I am repeating it again, human lymphocyte में कोई भी डिजायर्ड जीन या जीन ऑफ इंटरेस्ट इंट्रोड्यूस करने के लिए हम जिस वेक्टर का इस्तेमाल करते हैं that is retrovirus, and it is quite important, very important question. Use of bioresources by multinational companies and organizations without authorization from the concerned country and its people is known as biopiracy. Piracy समझते हो ना, चोरी करना, किसी को बताए बिना उसका सामान इस्तेमाल कर लेना, म्यूजिक किसी ने बनाया आपने कॉपी करके उसको बेच दिया, दैट इज म्यूजिक इंडस्ट्री में भी पायरेसी, पायरेसी होती है, आपके डिजिटल, अ, जो मीडियम है उस पर भी पायरेसी होती है, किताबों की पायरेसी होती है, बुक्स की पायरेसी होती है, वैसे बायोलॉजिकल फील्ड में पायरेसी होती है, दैट इज बायोपायरेसी। चलो, DNA precipitation out of a mixture of biomolecule can be achieved by the treatment of, ये भी आप अच्छी तरह से जानते हैं। जब डीएनए फ्रेगमेंट्स को डाइजेस्ट कर देते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से, उसके बाद, सॉरी, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस तो बाद में आएगा, जब सेल को डाइजेस्ट कर देते हैं प्रोटीएज से, अमाइलेज से, काइटिनेज से, सेल्यूलेज से, पीछे डीएनए बच जाता है। अब उसमें क्या मिलाते हैं? ठंडा एथेनॉल, चिल्ड एथेनॉल, जिससे कि डीएनए फ्रेगमेंट आपका सेपरेट हो जाए। Fourth will be the correct answer. What triggers activation of protoxin? देखो, इन सवालों को पढ़ते वक्त तुम्हारे दिमाग में केवल ये आना चाहिए, ये हमें आता है, पढ़ रखा है और हमें आंसर पता है, और यही कल रेप्लिकेट होने वाला है, ये मान के चलना, कोई परिवर्तन नहीं होगा। कॉन्फिडेंट रहना, जैसे हम यहाँ क्वेश्चन कर रहे हैं ना, मान लेना कि क्वेश्चन पढ़े जा रहे हैं और आपको आंसर देने, यू विल रिस्पॉन्ड। तो आंसर क्या आ गया इसमें? Alkaline pH of the gut of the insect. Which of the following is true for golden rice? ये लो, जाने कितनी ही बार पूछा गया है, गोल्डन राइस में आपका विटामिन ए बहुत ज्यादा होता है, सबको याद है, सबको पता है। The sequence that control the copy number of a linked DNA in the vector is termed as, जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, हालांकि पिछले ही साल पूछा गया है, but still it is important. The answer is ORI site, fourth, fourth is the correct option. आगे चलिए, अब जरा इस बात की तरफ ध्यान देना प्यारे बच्चों, neet 2020 में 5 सवाल बायोटेक्नोलॉजी से आए हैं, 5 questions. Identify the wrong statement with regard to restriction enzyme, wrong statement pick कीजिए। They are useful in genetic engineering, बिल्कुल सही है। Sticky end can be joined by using DNA ligase, no. Each restriction enzyme functions by inspecting the length of a DNA sequence, they cut the strand at a palindromic site, बिल्कुल ठीक है। अब सेकंड स्टेटमेंट का रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कोई लेना देना नहीं है, it has nothing to do with restriction endonucleases. Srishti बेटा मेरी बात सुनो, जिस भी बच्चे ने पिछले 50 दिन मेरे साथ में प्रॉपर वर्कआउट किया है वो 330 प्लस तो लेके आएगा ही, ये मान के चलना। I am damn confident, जो मैंने तुमको पिछले 50 दिन में पढ़ा दिया है उसके बाहर कुछ नहीं मिलने वाला है। And I will prove this. कल तुम्हारा पेपर है 2 से 5 बजे तक, रात को 9:30 बजे, 9:30 टुमारो सेशन है जिसके अंदर सारा पेपर डिस्कस करूंगा biology का, और न केवल डिस्कस करूंगा बल्कि तुमको याद दिलाते हुए डिस्कस करूंगा कि ये क्वेश्चन हमने यहाँ पढ़ा है, ये यहाँ पढ़ा है, ये यहाँ पढ़ा है, ये यहाँ पढ़ा है, और ये सारी चीजें हमने की हुई है। I will be discussing the paper tomorrow sharp at 9:30 P M, रात 9:30 बजे। चलो, in gel electrophoresis separated DNA fragments can be visualised with the help of ethidium bromide in ultraviolet, अभी तो पढ़ा है हमने। चलो, Match the organism with its use in biotechnology. ठीक है साहब, मैच कर देंगे। बेसिलस थुरिंजिएंसिस कहाँ इस्तेमाल होता है आपका? क्राई प्रोटीन की वजह से। तो ए में फोर, येलो ए में फोर को मैच करो, एक ही ऑप्शन है, कोई और ऑप्शन है ही नहीं, ज्यादा दूर जाने की जरूरत ही नहीं है, बाकी चीजें पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। Choose the correct pair from the following. ठीक है, nuclease separation of two strand of DNA गलत, exonuclease make cut at specific position गलत, ligase join the two strands of DNA molecule, ये ठीक हो गया, that is the correct answer, that is the correct answer. आगे चलिए, BT cotton variety that was developed by the introduction of toxin gene Bacillus thuringiensis is resistant to, तो कॉटन बॉल वर्म्स के अगेंस्ट रेजिस्टेंट है ये, तो ये क्या आ गया? Insect pest. Third will be the correct option. आगे मूव करते हैं। The specific palindromic sequence which is recognized by Eco R one, Eco R one कौन सा कौन सा सीक्वेंस रिकॉग्नाइज करता है बेटा? G A A T T C. Third will be the correct answer. और इको आर वन कहां से कट करता है ये भी आपको पता होना चाहिए। इको आर वन की कटिंग से कैसे स्ट्रैंड प्रोड्यूस होते हैं, ब्लंट या स्टिकी, ये भी आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए। आगे चलिए, match the following column and select the correct option. BT cotton को मैच कर दो जल्दी से बेसिलस थुरिंजिएंसिस से, तो आपने ए को मैच कर दिया फोर से, फिर वापस वही बात, आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, आंसर आपके सामने आ गया है, दैट इज ए के साथ फोर की मैचिंग और कहीं है ही नहीं, तो किस्सा खत्म हुआ, ज्यादा लंबा चौड़ा देखना ही नहीं है। Which of the following statement is not correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? The functional insulin has A and B chains linked together by hydrogen bond, तो गलत हो गया। अभी थोड़ी देर पहले ही तो हमने पढ़ा था कौन सा बॉन्ड होता है, डाइसल्फाइड बॉन्ड, तो this is the wrong statement, first is the wrong statement. अब देखो जरा वन टू थ्री फोर फाइव, कितने सवाल आ गए भैया, सिक्स सेवन एट। आप देख रहे हैं ये सारे neet 2020 के क्वेश्चन है जो अभी हमने किए हैं, सात आठ सवाल जितने भी किए हैं। अब बायोटेक्नोलॉजी के बाद अगले टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। बायोटेक्नोलॉजी के बाद आपका टॉपिक बच गया है ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन। आ जाओ जल्दी से, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन आइए। A biologist studied the population of rats in barn. He found that the average natality was 250, mortality was 240, immigration 20 and emigration 30. आसान है मेरे ख्याल से, कोई दिक्कत नहीं है इसमें भाई। नेटेलिटी 250 है, इतने पैदा हुए, और इमिग्रेशन 20 है, इसमें इमिग्रेशन जोड़ दो 20, यानी 270, और आपका मॉर्टेलिटी, मॉर्टेलिटी 240 है और जो बाहर चले गए वो 30 है, यानी फिर 270, तो नेट कितना हो जाएगा आपका 0। सेकंड, 270 बढ़े, 270 कम हो गए, किस्सा खत्म हुआ। आगे चलिए, leaves become modified into spine in, leaves जो हैं वो स्पाइंस में या कांटों में किस में बदल जाती हैं? The answer is cactus. Just as a person moving from Delhi to Shimla to escape the heat for duration of hot summer, thousands of migratory birds from Siberia and extremely, uh, cold northern regions move to Keoladeo, Bharatpur में है ये। साइबेरियन क्रेन्स आते हैं यहाँ, साइबेरियन क्रेन्स भरतपुर के केवलादेव नेशनल पार्क में माइग्रेट करते हैं। ठीक है, आगे चलिए। The following graph depict changes in two population A and B herbivores in a grassy field, possible reason for the change that. हाँ साहब, देखिए देखिए पॉपुलेशन बी का काउंट बढ़ता चला जा रहा है, पॉपुलेशन ए का काउंट घटता चला जा रहा है। इसका मतलब पॉपुलेशन बी जो है ये सक्सेसफुली कंपीट किया इसने, और पॉपुलेशन ए जो है उसने सक्सेसफुली कंपीट नहीं किया। तो third will be the correct option, third will be the correct option. चलिए, हाँ हाँ पीडीएफ तो भेज ही देंगे बेटा, क्यों चिंता कर रहे हो। In which of the following interactions both partners are adversely affected, दोनों ही पार्टनर्स को नुकसान होता है, यानी दोनों तरफ माइनस माइनस आ गया, दैट इज कंपटीशन, दोनों को नुकसान होने वाला है इससे। चलिए, stem modified into flat green organs performing the function of leaves are known as, stem he leaves का काम करने लगे तो ये कंडीशन क्या कहलाती है, ये पोजीशन क्या कहलाती है, दैट इज फाइलोक्लेड्स। सेकंड, आगे चलिए, आगे मूव कीजिए। Gauss principle of competitive exclusion states that competitive exclusion, no two species can occupy the same niche indefinitely for the same, uh, for the same limiting resources. Second will be the correct answer. Second will be the correct answer. एक मिनट रुको बेटा। Second will be the correct answer. Second will be the correct answer. आगे चलिए। When does the growth rate of a population following the logistic model equals zero?
dn by dt this this this. जब आपका n by k exactly 1 हो जाएगा तब ये क्या हो जाएगा आपका 0। N by k is exactly 1, then it will be 0. अ, बेटा सूरज, आप इसको थोड़ा सा रिफ्रेश करेंगे तो आपको क्लियर दिखाई देने लग जाएगा, 100% क्लियर दिखाई देने लग जाएगा, आप मान के चलें इसको, definitely there is no doubt about it. Now just a minute, आगे चलिए। If plus sign is assigned to beneficial, minus is determined 0 to neutral, then the population interaction plus minus refers to. Plus और minus का मतलब पैरासिटिज्म हो गया। Third is the correct option, एक को फायदा दूसरे को नुकसान। One partner is benefited, another is harmed. आगे चलो। Which of the following is correctly matched? Age pyramid biome, parthenium, threat to biodiversity, ये बिल्कुल ठीक है, सेकंड ही हो गया इसके अंदर। Second is the correct answer, second is the correct answer. आगे चलिए। The principle of competitive exclusion was stated by, अभी थोड़ी देर पहले सवाल था उसमें लिख रखा था साफ साफ Gauss. So first will be the correct option, first will be the correct option. Okay, asymptote in a logistic curve is obtained when, कब होगा? जब k और n इक्वल हो जाएं। First is the correct answer, first is the correct answer. आगे चलिए। माइकोराइजा किसके एग्जाम्पल हैं? माइकोराइजा में क्या क्या किसके एग्जाम्पल हैं? म्यूचुअलिज्म, दोनों को बेनिफिट होता है। Third plus plus. Plants which produce characteristic pneumatophores and show viviparity belong to. Plant which produce characteristic pneumatophores and show viviparity belong to, the answer would be halophytes. First is the correct answer. Done. आगे चलिए, आगे चलिए। अच्छा, तुम इतने सारे बच्चे इस सेशन को देख रहे हो, प्यारे बच्चों, अच्छे बच्चों, do like the session immediately. हम सारे सवाल कर रहे हैं, एफिशिएंटली करेंगे, जहां एक्सप्लेनेशन की जरूरत होगी एक्सप्लेन भी करेंगे। सेशन लाइक कर दो जल्दी से, शाबाश। Okay, what is an the range of temperature that the organism needs to live? No. The functional role played by the organism where it lives, this is the correct answer.
आगे मूव कीजिए। नेटैलिटी रेफर्स टू, नेटैलिटी का मतलब क्या होता है भाई? नेटैलिटी का मतलब होता है बर्थ रेट, जन्म दर। Birth rate is known as natality. In a growing population of a country, growing population जो ग्रो कर रहा है, reproductive and pre reproductive individuals are equal in number, no. Pre reproductive individuals are less, वो तो डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन हो जाएगा। Reproductive individuals are less than post, गलत। प्री रिप्रोडक्टिव ज्यादा होंगे तब जाकर के पॉपुलेशन ग्रो कर रहा होगा। So fourth will be the correct answer. Which one of the following population interaction is widely used in medical science for the production of antibiotics? हाँ जी, तो एंटीबायोटिक्स किसमें आती हैं आपकी, कौन से एसोसिएशन से डेवलप होंगी antibiotics? And the correct answer would be amensalism. Second will be the correct answer. Second will be the correct answer. आगे चलिए, कॉलम वन और कॉलम टू को मैच करते हैं। चलिए जल्दी से कॉलम को मैच करते हैं। सेप्रोफाइट, हाँ जी, तो सेप्रोफाइट आप कर दीजिए decomposition of dead organic matter, यहां दो लिख दीजिए, ए से दो यहां पर और यहां पर मैचिंग है। चलो अब बी चेक करते ही आंसर आ जाएगा हमारा। पैरासाइट, तो पैरासाइट क्या होता है आपका? लिविंग ऑन लिविंग प्लांट्स और एनिमल्स, थर्ड आ गया। तो टू और थ्री ये लीजिए, सेकंड ऑप्शन आ गया, जल्दी से आंसर पर आ गए। आगे चलिए, Which of the following is not an attribute of a population, that is species interaction. Population का वो नहीं है ये, ठीक है। मॉर्टेलिटी होगा पॉपुलेशन में, नेटैलिटी भी पॉपुलेशन का एट्रीब्यूट है, सेक्स रेशियो भी किसी स्पेसिफिक पॉपुलेशन में ही होगा, बाकी स्पीसीज इंटरेक्शन इसके अंदर नहीं होगा। आगे चलिए, secondary metabolite such as nicotine, strychnine and caffeine are produced by plant for their, basically plants इनको क्यों बनाते हैं? प्लांट्स इनको अपने डिफेंस के लिए बनाते हैं। वो एक अलग बात है कि हमारे लिए ये यूजफुल हो जाते हैं। तो ये ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन के सवाल भी आपके पिछले आठ साल के कंप्लीट हुए, डन डन डन। आगे चलिए, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन के बाद अब हम आते हैं साहब इकोलॉजी पर, इकोसिस्टम पर। आइए, secondary productivity is rate of formation of new organic matter by, secondary productivity Secondary productivity is rate for formation of new organic matter by consumer. Primary productivity की बात नहीं चल रही है, पूछा क्या जा रहा है आपसे? Secondary productivity. चलिए आगे मूव कीजिए जल्दी से। शाबाश शाबाश, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। Which one of the following processes during decomposition is correctly described? Decomposition के दौरान catabolism last step, no. Leaching, water soluble inorganic nutrient rise to top layers of soil, गलत। Fragmentation carried out by organism such as earthworm, ये ठीक है। Third, third is the correct option, third is the correct option. Match the following and select the correct option. Matching कीजिए, चलिए मैचिंग के क्वेश्चन बड़े आसान होते हैं। अर्थवर्म को मैच कर दीजिए किससे? अर्थवर्म को मैच कर दीजिए किससे? डेट्रिटिवोर से, सेकंड। फिर सक्सेशन को मैच कर दीजिए आप पायोनियर स्पीसीज से, इकोसिस्टम सर्विस को मैच कर दीजिए आप पॉलिनेशन से, और पॉपुलेशन ग्रोथ को आप कर दीजिए नेटेलिटी से, यानी कि सॉरी आंसर क्या आ गया आपका? Fourth. Fourth will be the correct answer, fourth will be the correct answer. If 20 joule of energy is trapped at producer level, then how much energy will be available to peacock as food for following chain? Plant, mice, snake and peacock. आसान है, बता दो जरा। 10% वाला रूल अप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा इसको 0.02। First will be the correct answer. 20 से 2 हुआ, 2 से 0.2 हुआ और 0.2 से 0.02 हो गया, तीसरे लेवल पर चले गए। चलो बेटा आपको मिल जाएगा ncert का मैराथन क्लास प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, वरना ग्रुप पर देखिए शेयर किया हुआ है मिल जाएगा। चलो, given below is the simplified model of phosphorus cycling in a terrestrial ecosystem with 4 blanks. चलिए साहब चारों ब्लैंक्स को कवर करते हैं। सबसे पहले आइए ए, कंज्यूमर के बाद में ए कहां पे आएगा? ए कहां पर आएगा? डेट्रिटस। डेट्रिटस के बाद में आप बी पर आइए, तो बी क्या है आपके? Rock minerals. ए कहां है इसमें? ए कहां है? एक मिनट रुकिए, where is A? A B C D कहां चला गया इसका? Where is the D? Third, third is the correct answer. इसने डी गायब कर दिया है, चलो कोई बात नहीं।
Producer, consumer, then detritus, और बी आपका आ गया रॉक मिनरल्स। ठीक है, चलिए आगे चलिए, आगे मूव करिए जल्दी से। स्टैंडिंग क्रॉप किसे कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, मैंने पहले भी बताया था आपको। Mass of the living organism, fourth is the correct answer. चलिए आगे चलिए। In an ecosystem the rate of, uh, organic matter during photosynthesis, rate of production of organic matter during photosynthesis is known as gross primary productivity. This is known as gross primary productivity. Secondary succession कहां होता है? सेकेंडरी सक्सेशन कहां होता है? सेकेंडरी सक्सेशन होगा आपका डिग्रेडेड फॉरेस्ट में, थर्ड, पहले उसका डिग्रेड होना जरूरी है। ठीक है, चलिए आगे मूव करते हैं। The mass of living material at a trophic level at a particular time is known as. अब देखो ये सवाल रिपीट हुआ है, पिछली बार पूछा था स्टैंडिंग क्रॉप किसे कहते हैं, इस बार डेफिनेशन देकर के आंसर पूछ लिया है, तो इसको सारे बच्चे याद रख लेना भाई, इंपॉर्टेंट है ये। It can be asked tomorrow also, कल भी आप लोगों से पूछा जा सकता है स्टैंडिंग क्रॉप के बारे में। Vertical distribution of different species occupying different level in a biotic community is known as stratification. Vertical है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक। Third will be the correct answer. कल तुमको सारे सवाल आते होंगे, मैं तो ये जानता हूं, जो पिछले 45-50 दिन से मेरे साथ मेहनत कर रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं, उनको सारे प्रश्न आते होंगे। कॉन्फिडेंट रहो, डैम कॉन्फिडेंट रहो, सारे सवाल आते होंगे तुमको, कहीं मिसिंग नहीं होगी। Take this as my word. An association of individuals of different species living in same habitat and having functional interaction is biotic community. Fourth. डर का ऐसा लग रहा है, जैसे यहां पर हम काम कर रहे हैं अभी, वैसे ही आपको कल करना है, डरने की तो बात ही नहीं है। Most animals that live in deep ocean waters are, deep ocean water में जो रहते हैं वो डेट्रिटिवोर्स होते हैं। मैंने क्या बताया बेटा अभी आपको, डिफिकल्टी लेवल का मुद्दा यह है कि आपको सारे सवाल आते होंगे। In which of the following both pairs have correct combination, दोनों में करेक्ट कॉम्बिनेशन, दोनों में करेक्ट कॉम्बिनेशन कौन सा है, चेक कीजिए बेटा, जल्दी से चेक कीजिए, जल्दी से चेक कीजिए। Gaseous nutrient cycle, carbon and nitrogen sedimentary, बिल्कुल Sulphur and phosphorus, बिल्कुल ठीक है। Third is the correct option, third is absolutely correct option. आगे चलिए, ड्यूरिंग इकोलॉजिकल सक्सेशन, ये इंपॉर्टेंट है भैया, इकोलॉजिकल सक्सेशन याद रखना, इस पर सवाल पूछा जा सकता है कल। Ecological succession, the number and type of animal remain constant, गलत। The changes lead to community, गलत। In gradual and predictable change in species composition in the given area. Third is the correct answer, third is the correct answer. Which of the following would appear as the pioneer organism on the bare rock? Bare rock पर pioneer organism कौन होगा? Lichens. Fourth. The term ecosystem was coined by, ecosystem term किसने coin किया था? That is A G Tansley. First. आसान सवाल है, आसान सवाल है। The primary producer of the deep sea hydrothermal और vent ecosystem are, important. जिन बच्चों को ये याद नहीं है याद कर लो। Repeating, primary producers of the deep sea hydrothermal vent ecosystem are, the answer is chemosynthetic bacteria. First is the correct option. Which of the following is correct for R selected species? Again important question. R selected species पर पहले भी पूछा जा चुका है, फिर पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। Large number of progeny with smaller size, that is known as R selected species. So fourth would be the correct option. Fourth would be the correct option. आगे चलिए जल्दी से, आगे चलिए जल्दी से। Which ecosystem has maximum biomass? कौन से इकोसिस्टम में सबसे ज्यादा बायोमास होता है? तो बायोमास सबसे ज्यादा किसमें होगा साहब? जंगल में। फॉरेस्ट इकोसिस्टम में सबसे ज्यादा बायोमास मिलेगा। देखो ये इंफॉर्मेटिव है। अमूमन क्या होता है कि जो इंफॉर्मेटिव चैप्टर्स होते हैं उनमें से क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, लगातार रिपीट होते रहते हैं, आते ही रहते हैं। जैसे आपने देखा स्टैंडिंग क्रॉप का क्वेश्चन दो तीन बार आ गया है ना, आर सेलेक्टेड स्पीसीज का दो तीन बार आ गया। तो इन क्वेश्चंस को याद कर लो, एज इट इज कुछ कुछ मिल जाएंगे तुमको। ये मान के चलो कि कुछ कुछ क्वेश्चंस तुमको मिल ही जाएंगे इसमें। आगे आओ। Presence of plants arranged into well defined vertical layers depending on height can be best seen in tropical rainforest. First is the correct answer. What type of ecological pyramid would be obtained with the following data? कर लो। Secondary consumer 120, primary consumer 60, primary producer आपके 10 ग्राम हो गया। बायोमास का आपको इकोलॉजिकल पिरामिड बनाना है, तो बायोमास का पिरामिड कैसे बनेगा आपका? ये बन गया 10, फिर 60, फिर उसके बाद 120। Inverted pyramid of the biomass, inverted pyramid of the biomass. आगे चलिए।
Which of the following ecological pyramid is generally inverted? सामान्यतः इन्वर्टेड पिरामिड कौन सा होता है? Pyramid of biomass in a sea. Second is the correct option. Pyramid of biomass in a sea is usually inverted. In relation to gross primary productivity and net primary productivity of an ecosystem, which one of the following statement is correct? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? GPP and NPP are one and the same, गलत। There is no relationship between GPP and NPP, गलत। GPP is always less than NPP, गलत, ज्यादा होती है। GPP is always more. Fourth is the correct option. चौथा आंसर बिल्कुल सही आ गया आपका, एब्सोल्युटली करेक्ट। आइए एक बात बताए देता हूं, ट्वेल्थ का सेगमेंट अभी पूरा हो जाएगा, उसके बाद तीन बजे, सुना सारे बच्चे ध्यान से सुन लेना, ठीक तीन बजे एक सेशन और लूंगा, उसमें एनिमल किंगडम, प्लांट डाइवर्सिटी, आपके morphology and anatomy of the flowering plant और इलेवेंथ के जो कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो हाईली मतलब इंफॉर्मेटिव हैं, उनको केवल आपको याद ही करने का जो मुद्दा है, तीन बजे वो क्लास लेने वाला हूं, तो वो भी करीब एक घंटे का क्लास होगा, तीन से चार, ज्यादा से ज्यादा सवा चार, साढ़े चार, उस क्लास को भी ले लेना। तो एनिमल किंगडम और प्लांट डाइवर्सिटी, ये जो क्लासिफिकेशन का जितना सेगमेंट है ना आपका, वो भी एक बार उस सेशन के अंदर कवर हो जाएगा अभी इसको कंप्लीट करने के बाद। So match the trophic level with their correct species example in the grassland ecosystem. YouTube पर ही होगा बेटा, यूट्यूब पर ही। फोर्थ ट्रॉफिक लेवल पर आ गया आपका रैबिट। फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पर कौन है भैया? फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पर आपका ग्रास है, तो बस इसी से आ जाएगा आंसर तो आपका। आपको क्या करना है, third, third is the correct option, third is the correct option. हाँ बेटा, यूट्यूब पर ही होगा सेशन हमारा, यूट्यूब पर ही होगा। चलिए, ये इकोसिस्टम के सवाल भी हो गए। इकोसिस्टम के सवाल के बाद अब हम आते हैं बायोडाइवर्सिटी पर। बायोडाइवर्सिटी और एनवायरमेंटल इश्यूज, ये दो चीजें और बची हुई हैं, अभी कंप्लीट करेंगे इसको, सारे बच्चे बने रहो। हाँ, इलेवेंथ के देखो ह्यूमन फिजियोलॉजी के सवाल सारे करवा चुका हूं। ह्यूमन फिजियोलॉजी के अलावा जितने भी सवाल हैं इलेवेंथ के, वो दोपहर तीन बजे करवाऊंगा, तो तीन बजे ये कंप्लीट फुल प्रूफ हमारा काम हो जाएगा। पहले ये दो यूनिट और बची हैं, ये कर लें। Which one of the following is not used for ex situ plant conservation, ये सवाल कई बार आ चुका है। शिफ्टिंग कल्टीवेशंस, देखो बोटेनिकल गार्डन है, सीड बैंक है, फील्ड जीन बैंक है, इन सब के अंदर क्या होता है, एक्स सीटू कंजर्वेशन होता है। They all are the site of ex situ conservation. Which of the following represent maximum number of species among global diversity? सबसे ज्यादा स्पीसीज ग्लोबल डाइवर्सिटी में किसकी है? फर्स्ट, ncert का लाइन है, fungi is the correct answer.
<coughs> पिछला सवाल तो चला गया बेटा, अभी हम दूसरे सवाल पे आ गए हैं। एन एग्जाम्पल ऑफ, देखो मेरी बात सुनो, अभी इनके पीडीएफ भेज रहा हूं ना तुमको, ये कंप्लीट होते ही, ये सेशन कंप्लीट होते ही तुम्हारे पास पीडीएफ पहुंचने वाला है। तो पीडीएफ और सॉल्यूशन से एक बार देख लेना, अगर किसी क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो we will discuss it. Okay, X C two फिर आ गया, देखो फिर से आ गया, फिर से रिपीट हो गया। A species facing extremely high risk of extinction in the immediate future is called as critically endangered species, जो लगभग लगभग लुप्त होने वाली है, लगभग लगभग डिसअपियर होने वाली है। The organization which publishes red list of species, red list of species कौन पब्लिश करता है? IUCN, मेरे ख्याल से सारे बच्चों को पता है। In India maximum biodiversity is seen at eastern Himalaya and western Ghat. ये एज इट इज लाइन है, ये भी सीधा सीधा लाइन है। तीन बजे का सेशन याद रखना, मिस मत कर देना। Which of the following is not considered an ex situ, फिर रिपीट हो गया है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन फिर से रिपीट हुआ, same question. Cryo preservation of gamete of threatened species is viable and fertile condition can be referred to as. अब क्रायो प्रिजर्वेशन हो रहा है तो ये है तो एक्स सी टू, लेकिन ये एडवांस लेवल का एक्स सी टू है, हायर लेवल का एक्स सी टू है, ये हायर लेवल का ex situ, so advanced ex situ conservation third. आगे चलिए, आगे चलिए, सारे के सारे बच्चे मूव कीजिए आगे की तरफ। In which of the following both pairs have correct combination? दोनों में correct. In situ tissue culture गलत हो गया, in situ conservation national park सही है, ex situ botanical garden दूसरा सही हो गया आपका, second is the correct option. आगे मूव कीजिए। Most animals are tree dwellers in, ज्यादातर एनिमल ट्री ड्वेलर होते हैं कहां? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। First is the correct answer. Important है ये, याद रखना, ये कल पूछा जा सकता है। Which of the following is the most important cause of animals and plant being driven to extinction? सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है हैबिटेट का खत्म होना, जहां ऑर्गेनिज्म रह रहा है उस जगह का खत्म होना। आगे चलिए। Which one of the following is a characteristic feature of cropland ecosystem? Cropland, cropland ecosystem का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है? यहां जेनेटिक डाइवर्सिटी सबसे कम होगी, least genetic diversity in a cropland ecosystem. How many hotspot biodiversity in the world have been identified till date by Norman Myers? 2016 का क्वेश्चन है तो उसी हिसाब से आंसर देना है, 34। Second is the correct option.
Red list contain data और information on plants whose products are in international trade, no. Endangered threatened species के बारे में रेड डाटा बुक। ये देखो दूसरी तीसरी बार आ गया है सवाल, इंपॉर्टेंट है, याद रखो इसको, this is also important. Alexander von Humboldt described for the first time, पहली बार क्या डिस्क्राइब किया उन्होंने? Species area relationship. Second, second is the correct answer, second is the correct answer. आगे चलिए। Pollen grains can be stored for several years in liquid nitrogen having a temperature of लगभग लगभग 190 डिग्री, माइनस 190 डिग्री का टेम्परेचर होता है क्रायो प्रिजर्वेशन के लिए, पॉलन ग्रेन्स को प्रिजर्व करने के लिए। All of the following are included in ex situ conservation except, ex situ में बॉटेनिकल गार्डन आ गए, सीड बैंक आ गए, सफारी पार्क आ गए, सेक्रेड ग्रोव्स, ये थर्ड, थर्ड इसके अंदर आंसर आ जाएगा। Third will be the correct option, third will be the correct option. आगे चलिए। Which of the following is the most important cause for animals and plants being driven to, repeat हुआ है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, रिपीट हुआ है क्वेश्चन। हैबिटेट का लॉस होना सबसे ज्यादा डेंजरस मामला है। जो तीन चार पांच बार क्वेश्चन आए हैं वो तो एकदम दिमाग में फिक्स होने चाहिए। The Earth Summit held in Rio de Janeiro in 92 was called for conservation of biodiversity and sustainable utilization of its benefits. ये दो तीन हैं बेटा जिनको कि आप लोगों को याद रखना है, ये दो तीन हैं जिनको कि आपको याद रखना है अच्छे से। अर्थ समिट कब हुआ था, है ना, क्योटो प्रोटोकॉल वगैरह, ये दो चार चीजें हैं, याद रखिए इनको। Which one of the following is not a method of in situ conservation, फिर रिपीट हो गया है, again question is repeated. Botanical gardens first, the question is repeated again. तो ये देखो मेरी बात सुनो, अब ये ex situ, in situ, ये जो कंजर्वेशन के एग्जाम्पल्स हैं इनको जरा अच्छे से याद कर लो कृपा करके। इन पर एक सवाल मान के चलना, तय मान के चलना कि एक सवाल पूछा जाएगा कल। ये जो चार पांच एग्जाम्पल हैं इनको याद कर लो अच्छे से। According to Robert May the global species diversity is about 7 million. Second, which of the following regions of the, uh, globe exhibit highest species diversity? Globe, globe या अर्थ का कौन सा रीजन है जहां पर हाईएस्ट डाइवर्सिटी प्रेजेंट होती है? The answer would be Amazon forest. Second is the correct answer. तो बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन के भी सारे क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए हैं। अब हम आखिरी ट्वेल्थ के आखिरी सेगमेंट की तरफ आते हैं and the last segment for twelfth is environmental issues. इसका जवाब दीजिए, 10 सेकंड का टाइम दीजिए मुझे।
हाँ जी, आंसर दीजिए, आंसर दीजिए जल्दी से, शाबाश। Respond fast, respond fast. Kyoto protocol, third is the correct answer. बेटा आपको पीडीएफ के लिए lets crack neet ug का जो टेलीग्राम चैनल है उस पे जाना पड़ेगा। मैं सारे के सारे अभी पोस्ट करने वाला हूं in a while. Global warming can be controlled by, global warming को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? Increasing deforestation, no. Increasing deforestation, reducing, reduce करना पड़ेगा ना डिफॉरेस्टेशन को, तो आपको रिड्यूस करना पड़ेगा, तभी आप ग्लोबल वार्मिंग को रिड्यूस कर पाएंगे। The Air Prevention and Control of Pollution Act came into force. Air Pollution, Air Prevention and Control of Pollution Act came into force in 1981. Important है बेटा, याद कर लेना। इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। चलो, A location with luxuriant growth of lichen on the tree indicate that the, अगर लाइकेन ग्रो कर रहा है इसका सीधा सा मतलब है एरिया में पॉल्यूशन नहीं है। The area is not polluted. Fourth, the zone of atmosphere in which the ozone layer is present is known as, ozone layer कहां पर प्रेजेंट होता है बेटा? स्ट्रेटोस्फीयर। चलो आगे चलो। What gases are produced in anaerobic sludge digester? ये देखो रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, रिपीट हो रहा है, मैं बता चुका हूं, methane, hydrogen sulphide and carbon dioxide. Second will be the correct answer. Second will be the correct answer. आगे चलो। A scrubber in the exhaust of chemical industrial plant removes, क्या करता है स्क्रबर, क्या रिमूव करता है आप अच्छी तरह से जानते हैं, gases like sulphur dioxide. First. आगे चलो। Highest contribution by a greenhouse gas to total global warming is by, green house effect किसकी वजह से होता है? ये तो मतलब एक यूं कहना चाहिए जनरल नॉलेज का क्वेश्चन ज्यादा है, आप में से सब बच्चों को पता होना चाहिए। Answer is carbon dioxide. First. अरे बाप रे, ये कौन है? Ishant Chaudhary, ma'am I had posted a photograph. बेटा मैं मैम दिखाई देता हूं क्या तुमको? <laughs> हैं बताओ बताओ, कॉपी पेस्ट कर दिया, कहीं पे लिखा हुआ एज इट इज यहां पे चिपका दिया, मैं तुमको मैडम दिखाई दे रहा हूं? बोलो बोलो बोलो। In a lake polluted with pesticide and highest level of pesticides will be found in, सबसे ज्यादा पेस्टिसाइड कहां पर मिलेंगे? Water birds. थर्ड। मैं देख रहा हूं बेटा, देख रहा हूं आप लोगों के कमेंट्स देख रहा हूं सबके। <laughs> चलो कोई बात नहीं। Which one is wrongly matched?
Wrongly matched कौन सा है? IUCN International Union of Conservation of Nature and Natural Resources, ये तो ठीक है। UNEP United Nation Environmental Panel, ये गलत है। सेकंड, आगे चलो, आगे चलो। अच्छा कोई बात नहीं ईशांत, कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है कई बार, डोंट वरी, मैं तो वैसे ही मजाक कर रहा था। हाई बीओडी, हाई बीओडी का मतलब क्या होता है? पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है, ऑक्सीजन बहुत ज्यादा चाहिए, ऑर्गेनिक मैटर बहुत ज्यादा है, पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है। Water is highly highly polluted. Third is the correct answer. The UN Conference of Parties on Climate Change in the year 2011 was held in, UN Conference 2011 में कहां पर कंडक्ट किया गया था? मिस्टर कूगर, मेरी बात सुनो बेटा, इलेवेंथ का पोर्शन यूट्यूब पर मैंने बहुत एक्सटेंसिवली कवर किया था। ट्वेल्थ के बुलेट पॉइंट मैंने पहले इसलिए लिए क्योंकि ट्वेल्थ के कुछ चैप्टर्स हम रिवीजन के दौरान पढ़ नहीं पाए थे, जैसे इकोलॉजी वाला सेगमेंट नहीं पढ़ पाए थे, biology इन ह्यूमन वेलफेयर नहीं पढ़ पाए थे, इस वजह से मैंने वो वाया बुलेट पॉइंट कवर करवा दिया। इलेवेंथ का तो एक एक चैप्टर पढ़ा है बेटा हमने यूट्यूब पर, जो भी पिछले 45-50 दिन से मेरे साथ जुड़े हुए हैं बच्चे, सारा एनिमल टिश्यू, पूरे चैप्टर ह्यूमन फिजियोलॉजी के, पूरा प्लांट फिजियोलॉजी हमने डिस्कस किया है, है ना, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल पूरा का पूरा डिस्कस किया, ईच एंड एवरीथिंग, कोई इक्का दुक्का चीजों को छोड़कर सब डिस्कस किया हुआ है। और अभी चिंता मत करो, अभी चिंता मत करो, अभी तो मैं क्या करने वाला हूं, अभी कुछ देर में तीन बजे, तीन बजे की क्लास मिस मत करना तुम लोग, क्योंकि तीन बजे मैं पीवाईक्यूज करवाने वाला हूं, अ, क्लासिफिकेशन के। मैंने आपसे कहा था क्लासिफिकेशन सबसे लास्ट में थोड़ी देर के लिए देखेंगे, जिससे थोड़ा सा आपके मेमोरी में वो ताज़ा रहे अगले दिन तक। तो वो सेशन सबसे लास्ट में रखा है मैंने, जिसमें प्लांट किंगडम है, एनिमल किंगडम है, वो five kingdom system animal kingdom आ गया, फिर उसके बाद में आपका, अ, plant physiology, plant morphology, anatomy, ये वाला सेगमेंट सबसे लास्ट के लिए छोड़ रखा है, वो तीन बजे करवाऊंगा, तो सारे बच्चे आ जाना तीन बजे। Ishant sir, I had posted a photograph on application form without DOP, but I had posted a photograph on admit card with DOP. So will it work? It should work. I think so. It should work. Don't worry. हाँ चलो जरा इसका आंसर दो पहले। इंक्रीज लिवर कैंसर। आगे चलो। Rachel Carson's famous book Silent Spring is related to, that is also important. Pesticide pollution से रिलेटेड है ये, पेस्टिसाइड पॉल्यूशन से रिलेटेड है। Acid rain is caused by increase in the atmospheric concentration of. Acid rain किसकी वजह से होता है, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है बेटा। बेटा मेरी बात सुनो, अगर आपने हिंदी मीडियम पिक किया है ना तो आपको पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगा। आपने किसी भी रीजनल लैंग्वेज में अगर, अ, NEET को देना तय किया है, आपने ऑप्ट कोई रीजनल लैंग्वेज किया है या हिंदी किया है, you will get paper in both the languages, don't worry.
हाँ बिल्कुल दोनों में आएगा। Increase in concentration of toxicant as successive trophic level is known as, बढ़ता जा रहा है, biomagnification. Third is the correct answer. आगे चलो। A river with an inflow of domestic sewage rich in organic waste may result in, इससे क्या नतीजा निकलेगा? A river with an inflow of domestic sewage rich in organic waste may result in increased population, सवाल ही पैदा नहीं होता। Increased population of fish बिल्कुल नहीं, डेथ हो जाएगी मछलियों की। Third is the correct answer. Third is the correct answer. Depletion of which gas in the atmosphere can lead to an increased incidence of the skin cancer? Skin cancer ozone depletion की वजह से होता है। अब नालायकों, आलसी बच्चों, इस सेशन को लाइक करो सारे के सारे जल्दी से। इतने सारे बच्चे देख रहे हो, इसको लाइक करो सबके सब और शेयर भी करो। सारे क्वेश्चन करवा दिए हैं तुमको, बैठे हो बिल्कुल वैसे ही जाने किसके इंतजार में। लाइक कर दो सेशन को। अभी बचे हुए क्वेश्चन भी पूरे करते हैं। तीन बजे वापस मुलाकात करेंगे, तीन बजे का टाइम याद रखना। एक से सवा घंटे के लिए मिलेंगे हम, not more than for, not more than for ninety minutes and we will cover all the, uh, PYQs of eleventh का आधा सेगमेंट एक्सेप्ट ह्यूमन फिजियोलॉजी सारा कवर कर लेंगे। चलो, joint forest management concept was introduced in India during, joint forest management concept आया था आपका 1980 में। Second is the correct answer, second is the correct answer. आगे चलो। A lake which is rich in organic waste may result in, may result in, वापस आ गया, देखो रिपीट हो गया है क्वेश्चन, रिपीट हो गया है। ऑर्गेनिक वेस्ट अगर ज्यादा होगा और वो नदी में आ रहा है या तालाब में आ रहा है या झील में आ रहा है, doesn't matter, it ultimately is going to, uh, kill the fishes precisely, और बाकी जो ऑर्गेनिज्म होंगे उनका भी पॉपुलेशन रिड्यूस हो जाएगा। The highest DDT concentration in the aquatic food chain shall occur in, aquatic food chain में हाईएस्ट डीडीटी कंसंट्रेशन कहां पर आएगा? Crab, eel, seagull. First, first is the correct answer. Which one of the following statement is not valid for aerosol? Aerosol के लिए वैलिड कौन सा स्टेटमेंट नहीं है? अरे वो थोड़ा सा बाहर और इतने से कुछ नहीं होता बेटा, इतना परेशान मत हो छोटी छोटी चीजों को लेकर के, प्रॉपर टाइम पे पहुंच जाओ बस तुम तो कल। Which of the following statement is not valid for aerosol? Second. अच्छा एक चीज और सुनो मेरी बात, they cause increased agricultural productivity. Second is the correct answer.
सुनो मेरी बात सुनो ध्यान से। बात यह है कि कल दो से पांच तो आपका पेपर का टाइमिंग है। अगर जयपुर में कुछ बच्चों का सेंटर आया, because I am in Jaipur as of now, तो मैं कल कुछ सेंटर्स विजिट भी कर सकता हूं जयपुर में। आप में से अगर किसी भी बच्चे का जयपुर में सेंटर है तो आप मैसेज कर सकते हैं, मैं देख लेता हूं। I will try to meet you before the exam. आगे चलो, जयपुर सेंटर किस किस का है ये बता दो मेरे को। मैं जयपुर ही हूं क्योंकि अगर मैं बाहर होता तो कहीं बाहर पहुंच जाता। Which of the following is a secondary pollutant? Second. वैसे तो बेस्ट विशेज है ही सब बच्चों के साथ में। You are, you all are going to rock tomorrow. You are, you all are going to come with flying colours. मान के चलो सारे के सारे कॉन्फिडेंट रहो, मस्त रहो। अंकित गौतम सर मैं बनी पार्क में हूं, ठीक है। और नहीं तो प्रिसाइजली जगह तो बताओगे ना, जगह भी तो। यहाँ एक काम करना, मेरी बात सुनो, ये सेशन जैसे ही कंप्लीट हो जाए आप कमेंट बॉक्स में, सारे बच्चे सुनो, कमेंट बॉक्स में जयपुर में आप प्रिसाइजली अगर अपना सेंटर नोट करके भेजेंगे, I will try to connect you. मैं कोशिश करूंगा कि कल आपसे सेंटर्स में मिलूं एग्जाम से पहले अपनी गुड विशेस देने के लिए। तो मुझे आप प्रिसाइजली अपना सेंटर का नाम अगर जयपुर में है तो लिख के भेजेंगे, है ना? डन। चलिए, इस लाइव चैट में कुछ मत लिखना, जब ये कंप्लीट हो जाए तो नॉर्मल जो चैट सेक्शन होता है, कमेंट सेक्शन होता है, उसके अंदर लिखना। World ozone day is celebrated on 16 सितंबर। आने ही वाला है भैया वर्ल्ड ओजोन डे, कुछ दिनों में आने वाला है, तीन चार पांच दिनों में। सीतापुरा, ठीक है ठीक है, शास्त्री नगर, शास्त्री नगर, ठीक है ठीक है, सीतापुरा है, शास्त्री नगर है, जो भी है। In stratosphere which of the following element act as catalyst in degradation of ozone? Ozone degradation कौन करता है सबसे ज्यादा? क्लोरीन। आगे चलो। Match the items given in column 1 with those in column 2 and select the correct options given below. करते हैं साहब। यूट्रोफिकेशन क्या होता है? न्यूट्रिएंट एनरिचमेंट, तीन से मैच कर दीजिए। ये लो, इसी में आंसर आ गया। कई बार एक चीज मैच करते ही आंसर आ जाता है, एक चीज मैच करते ही आंसर आ जाता है। That is match the column में ये आपको एक एडेड एडवांटेज मिलता है। Which of these following methods is the most suitable for disposal of nuclear waste? Nuclear waste को तो ये है कि अर्थ सरफेस के नीचे आपको बहुत गहराई में उनको ले जाकर के ब्यूरी करना पड़ेगा, और कोई तरीका इसका नहीं है। There is no other method. Second, Which of the following protocol did aim for reducing emission of chlorofluorocarbons into the atmosphere? That is Montreal Protocol. Important है बेटा, पूछा जा सकता है। Third is the correct answer. Third is the correct answer. अभी भेज रहा हूं बेटा, पीडीएफ भेजूं उसके बाद बात करना। Which of the following pair of gases is mainly responsible for greenhouse effect? Greenhouse effect के लिए प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबल कौन है? तो भैया कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन ही आपके ग्रीन हाउस के लिए प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबल हैं। Due to increasing airborne allergens and pollutant, many people in urban areas are suffering from respiratory disorder causing wheezing due to repeat हुआ है question, that is again important. And the correct answer is inflammation of bronchi and bronchiole. Allergic reactions होते हैं, एलर्जिक डिजीजेज होती हैं इन सब चीजों की वजह से, है ना। अंकित अभी देखेंगे बेटा, रुको। Montreal Protocol was signed in 1987 for control of yellow. Repeat हो गया क्वेश्चन, रिपीट है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, याद कर लो इसको। Emission of ozone depleting substances. Fourth is the correct answer, fourth is the correct answer, fourth is the correct answer. आगे चलिए। स्नो ब्लाइंडनेस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछली बार भी आया, इससे पहले भी कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। Snow blindness, inflammation of cornea due to high dose of ultraviolet B radiation. Fourth is the answer. Twelfth PYQ completed. Twelfth के सारे यूनिट के पीवाईक्यू करवा चुका हूं। इलेवेंथ में ह्यूमन फिजियोलॉजी के सारे पीवाईक्यू हो चुके हैं। ह्यूमन फिजियोलॉजी के अलावा जितने भी चैप्टर्स आपके बच गए हैं, माने कि आपका क्लासिफिकेशन बच गया है, प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम, ये सब चीजें बच गई हैं, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन बच गया है, morphology and anatomy of flowering plant बच गया है, और प्लांट फिजियोलॉजी। इस सारे सेगमेंट के पीवाईक्यूज दोपहर तीन बजे तुम लोगों को मैं करवाऊंगा, शार्प एट थ्री पीएम। तो तीन बजे भी हम लगभग इतनी ही देर के लिए मिलेंगे, not for more than ninety minutes. अब इस सेशन को मैं कंक्लूड कर रहा हूं। किसी बच्चे को कोई परेशानी हो, कोई दुख, समस्या, चिंता हो, उसको अपने मन से निकाल दो। ये समय वो है जब तुम्हें अपनी एनर्जी का लेवल बिल्कुल पीक पर रखना है और कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्कुल हाई रखना है। इंटरनली इस बात को फील करना है कि हमें जो मेहनत हम सारे साल से कर रहे हैं वो मेहनत हमारी व्यर्थ नहीं जाएगी, हमने सारी की सारी चीजें पढ़ रखी हैं और हमें आती हैं। ये भरोसा खुद पर होना बेहद जरूरी है, इसके बिना आगे की चीजें नहीं होंगी। कल आप जब दो बजे एग्जाम में अपीयर होंगे तो आपके सामने, आपके दिमाग में ये क्लियर होना चाहिए मामला कि इस पेपर को सॉल्व करना मेरे लिए चुटकियों का काम है। मैंने पूरे साल बहुत मन लगाकर मेहनत की है, कोई भी चीज मैंने अपनी तरफ से छोड़ी नहीं है, अपनी तरफ से कोई कमी मैंने नहीं रहने दी है। और आप मान करके चलें कि पेपर वैसा ही आएगा जिसको आप आसानी से सॉल्व कर सकें। हम पढ़ रहे हैं बेटा, पिछले आपको पता है पिछले 50 दिनों में हमने 10,000 एमसीक्यू सॉल्व किए हैं via special classes, via YouTube sessions. आपको पता है हमने सारे के सारे PYQs डिस्कस किए हैं। आपको पता है हमने सारे चैप्टर्स का एक एक पॉइंट पढ़ा है। शुरुआत में तो हमने 28 यूनिट्स अल्ट्रा डिटेल मोड के अंदर पढ़ी थी, 28 टू 29, और फिर बाकी यूनिट्स के हमने बुलेट पॉइंट्स पढ़े हैं। कोई चीज हमने छोड़ी ही नहीं है। जब हमने इतनी सारी चीजें पढ़ रखी हैं तो बाहर से कैसे आ सकता है? असंभव। जो आएगा तुमको पता होगा, ये मान के चलना। जो पेपर आएगा उसके क्वेश्चंस तुमको आते होंगे। बस कॉन्फिडेंस रखो अपने आप पर, कॉन्फिडेंस लूज मत करना बिल्कुल भी। मैं कह रहा हूं तुमसे कि क्वेश्चंस तुमको आते होंगे। जो क्वेश्चंस हमने किए हैं उससे बाहर नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा। एक आध क्वेश्चन आ जाए तो मैं कह नहीं सकता। और मैं इस बात को कल रात को 9:30 बजे प्रूव करूंगा। रात को 9:30 बजे पूरा का पूरा बायो का पेपर डिस्कस करूंगा मैं, NEET का, ठीक है ना। तो एक चीज बस मैं ये और कहने वाला था कि जैसे ही आप लोग बाहर आ जाएं, try to make a PDF of the paper via cam scanner और इसको भेज दें, है ना, ग्रुप पर आप सेंड कर दें, जिससे कि इमीडिएटली उसका सॉल्यूशन आना स्टार्ट हो जाए। 9:30 बजे हम ऑथेंटिक मैनर में उसको रिवाइज कर पाए। So that is all for today, आज के लिए इतना ही, है ना। <laughs> चलिए, शायरी इसके लिए ये है, सुनो, दुष्यंत कुमार जो पहले दिल्ली रहे उसके बाद भोपाल रहे लंबे समय तक, उनका एक बड़ा मशहूर शेर है, कैसे आकाश में सुराख नहीं हो सकता, कैसे आकाश में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। तो ऐसा नहीं है, NEET क्रैक कर सकते हो तुम, तुम नहीं करोगे तो कौन करेगा यार। इतनी मेहनत कर रहे हो, इतना वर्कआउट कर रहे हो, है ना। You are eligible to crack the NEET. My best wishes are always with you. 3 बजे मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए good bye and good day. ये नोट्स थोड़ी देर में आप लोगों को पीडीएफ फॉर्मेट में भेज रहा हूँ। Tata, bye bye, God bless you, love you all.